तो दिनांक 22 अप्रेल से 30 अक्टोबर तक गुरू और राहू का चांडाल दोस बन रहा है और इस दोस का असर करक लगन वालों के लिए कैसा रहेगा इसके बारे में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में तो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्र लगन वालों के लिए यह 10th house में बनेगा जहां पर आपके मेश रासी है 10th house में और यहां देखे ओल्रेडी राहू गोचर कर ही रहें तो राहू का प्रभाव अल्रेडी आपको देखने को मिल रहा है लेकिन गुरू का जो यहां पर इंटरेंस होगा गुरू का जो यहां प होते हैं तो वहां पर आपकी जो expectation है अपने आपको लेके अपने उस particular house को लेके वह काफी ज्यादा बढ़ाने वाले हैं अब दोनों ही जो planet है वो ऐसे हैं जहां पर हम विस्तार को देखते हैं जहां पर हम चीजों को एक से दो दो से चार चार से आठ होते देखते हैं तो य यह जो 22 April का जो समय 22 April से लेके यह लगभग October तक का जो समय है इसमें आपको थोड़ा सा comfortably अगर देखा जाए तो कमी feeling होगा और थोड़ा सा uncertainty आपको ज्यादा feel होगी अपने काम को लेके कुछ ना कुछ आपको ऐसा लगेगा कि आप या तो सही नहीं कर रहे हैं या चीज़ expectation बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और out of the box जाके चीजों को आप सोचने लगेंगे लेकिन यहाँ पर आपको जैसे ही गुरू का इंटरेंस होगा बहले ही आप पहले किसी और जोब के लिए try कर रहे थे किसी और जोब में अभी आप कहीं काम कर रहे थे किसी और office में काम कर रहे थे लेकिन suddenly आपका जो mood है वो change होगा और आपको लगेगा कि जो पहले वाला decision है वो आपका गलत है और आप you turn लेंगे दूसरा रास्ता चुनेंगे तो यह जो परिवर्तन है काफी लोगों को एक सही direction में भी लेके जा सकता है इसके अलावा आपको अपने देश में ही over try भी कर सकते हैं केरियर के मामले में अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यदा uncertainty आपके मन में होना आपके boss के साथ जो आपके relations है उनको लेके थोड़ी सी uncertainty आपके मन में उत्पन होना आपको यह नहीं पता लगेगा कि आपका boss आपके बारे में क्या सोच रहा है या वो आप आपके बारे में कुछ गलत तो नहीं सोच रहा है या वो आपको निकालने के लिए तो कुछ नहीं सोच रहा है और यहां पर एक sudden change तो होना ही है आपके career में अब वो change बहुत बढ़िया भी हो सकता है आप लोगों के लिए या वो कुछ हद तक आपको यहां पर प्रसान भी कर सकता है कुछ समय के लिए तो यहां अब जो stability की अगर हम बात करें तो यहां stability नहीं दिखती है और आपको लगेगा कि आपको जो salary मिल रही है या जो आपको promotion वगरे सही समय पे नहीं मिल रहा तो इस परकार की कुछ ना कुछ आपके मन में धारना ही रहेंगी और आपकी क पुछ इस परकार की अंदर से expectation आपके निकल के आएंगी जो हो सकता है बहुत ज़्यादा सही भी हो तो बहुत ज़्यादा वो गलत भी हो सकती है लेकिन यहां गुरू का साथ मिलना एक सही direction आपको अवस्य से देखने को मिलेगी तो proper तरीके से जो भी लोग अभी कोई सारे में सोचे एक बार में ऐसा नहीं कि आप बहुत सारे काम एक साथ कर लेंगे कुछ लोग हो सकता है जिसमें यह जो यूटी है वो आपको थोड़ा ओवर्ट्राई करने का chance दे सकती है या कभी-कभी आप बहुत ज़्यादा ओवरली कोई काम को करेंगे ओवर्टाइम कि कोई बहुत बड़ी expectation ना रखे अब हो सकता है कि बहुत पहले से ही आपका जो केरियर है उसमें काफी ज़्यादा उतार जड़ाव आ रहे थे तो उन लोगों को तो परेशानी और ज्यादा होगी और आपको एक अंदर यंदर एक भैस अताता रहेगा एक मन में एक थोड़ यहाँ पर रहने वाला है आपके मन में तो यहाँ देखिए जरुत है आपको सही direction में चलने की सही प्रकार से सोचने की चीजें आपको जैसे मिल रही हैं बिल्कुल okay है या नहीं है उनके बारे में बहुत ज्यादा विचार नहीं करना प्रमोशन आपको कब मिलना है कब नह सकते हैं तो अब यह जो condition है यह जो दोनों का जो दोस्त बन रहा है उसमें हो सकता है कि आपकी suddenly कोई न कोई ऐसा chance आपको मिले अगर इसके अच्छे प्रभाव आप लोगों को मिलते हैं तो suddenly आपको promotion मिलना, suddenly आपकी salary बढ़ जाना, suddenly आपका job change हो जाना और एक बहुत अच् काम करोगे जादा अच्छा रहेगा और career के साथ साथ अपनी जो domestic life है, domestic life के उपर भी इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा और देखा जाए तो आपको अप्रेल से लेके आपको कुछ नई प्लान अगर करनी है तो अप्रेल के बाद आप कर सकते हैं और कुछ हदितक अभ होने के साथ ही आप कुछ ना कुछ decision अवस्य बदलेंगे अपने कुछ decision जो पहले आपने ले लिए हैं already आप लेके रखे वेए decisions को उन planning में कोई ना कोई बदलाव अवस्य आएगा तो उस बदलाव के साथ अगर आप चलेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा और अभी तक नहीं न कई आप एक जोब से संतुष्ट नहीं होंगे आप एक साथ बहुत सारे काम करना चाहेंगे बहुत सारी income प्राप्त करना चाहेंगे और कोई भी shortcut तरीके से आप काम ना करे ज्यादा अच्छा रहेगा अब यहाँ जो यूती बन रहे है इसमें दोनों की जो दृष जल हो सकती है आपके second आउस related कारियों में आप यह सोच सकते हैं कि आपको बहुत ज्यादा अगर salary मिल जाती है या आपको salary में increment लग जाता है या promotion बगए जाता है तो आपकी salary बढ़ जाएगे जिससे आप कोई ना कोई अपना बड़ा खर्चा निकालेंगे family को लेके तो इस परकार की अपेक्साएं आप करने वाले हैं इस यूती के दोरान इसके अलावा कुछ नो कुछ ज्यादा ही आपको यहाँ पे अपने फैमिली से एक्सपेक्टेशन रहेंगी अपने मामले में कि आपकी फैमिली आपको अच्छे से सपोर्ट करे और कुछ चीजें बहुत बड़े रूप में आपको दिख सकती हैं तो यहाँ पे एक लिमिटेशन में रहना बहुत ज्यादा आपके लिए जुर्री हो जाता है वरना फिर आपको यह आत्मसंतुस्टी जो आपको रहेगी उसमें बहुत ज्यादा कमी करेगा और फिर आप कुछ न कुछ गलती करेंगे या आप गलत रास्ता चुनेंगे जल्दबाजी करेंगे जितना आप जल्दबाजी करेंगे उतना आपको नुकसान होगा यहाँ पे इसी तरह से अब इनकी जो अगली दृष्टी पड़ेगी वो आपके फोर्थ हाउस पर पड़ेगी तो फोर्थ हाउस पर पड़ने से आपको यह जरूरी है कि डॉमेस्टिक लाइफ का बैलेंस आपकी कैरियर के साथ साथ जरूर होना चाहिए इसके लावा आपकी माता जी के साथ अच्छे रिलेशन्स आपको रखने है और घर से आप दोर जाना चाते हैं अगर विदेश जाना चाते हैं तो काम के परपस से यह यूटी आपको विदेश भी लेकर जा सकती है इसके लबाब कारिय स्थल में कोई ना कोई बदलाव या जोब में कोई ना कोई बदलाव आपका जो domestic life है उसको पूरी तरह से बदल सकता है इसके बाद देखे यहां से जो अगले दृष्टी पड़ेगी वो चठे गर पे पड़ेगी तो चठे गर पे पड़ने से आपका workplace change हो सकता है आपको हो सकता है कि विदेश जाना पड़े आपको कुछ पैसे वैसे कहीं से उधार लेने पड़े ऐसी conditions भी आ सकती है और उसके बाद देखे अप्रेल के बाद का जो समय वो आपके लिए ज्यादा अच्छा अगर आपने कहीं पर लोन वगरे ले रखा है किसे विवाद में आप फसेवे हैं तो वहां पर कुछ हद तक आपको बहुत अच्छे राहत मिल सकती है अब लेकिन यहाँ पर आपको कुछ अपनी limitations निर्धारित करके काम करना है क्योंकि यह जो यूती बन रही है वो आपको चीजों को बहुत बढ़ा दिखाएगी बहुत ज्यादा जूम करके आपको चीजों को दिखाएगी और आप उसके बाद अपने मन में बहुत बड़ी इच्छाएं पाल लेंगे आप बहुत बड़े बड़े सपने देख लेंगे और कलपनाएं करेंगे तो उस हिसाब से काम होने वाला नहीं है आपको रियलिस्टिक रहना है और रियलिस्टिक काम अगर आप करेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा तो कुछ इस परकार के प्रिणाम आप लोगों को करक लगन वालों को मिल सकते हैं जब भी ये यूती आपके अप्रेल से स्टार्ट होगी